Dear student, we have to discuss about the pillars of the sustainable development goals. अब इन पिलर्स के ऊपर हम पहले भी गुफ्तगू कर चुके हुए हैं, लेकिन आज हमने इसके अंदर हमने देखना ये है कि पॉपुलेशन ग्रोथ की अम्ब्रेला में इसको डिस्कस करना है। हमने पहले डिस्कस किया कि ये तीनों पिलर जो है हमारे पास social sustainability, economic sustainability, environmental sustainability. हमने पहले इनको डिस्कस किया कि इन तीनों के अंदर कौन कौन से पैरामीटर्स हमारे पास आते हैं। फिर हमने कहा कि ये तीनों जो है वर्ल्ड की कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ लिंक है। अब हमने इन्हीं पिलर्स को, तीनों पिलर्स को जो है हमने डिस्कस करना है अंडर द पॉपुलेशन ग्रोथ। अब आप देखिए, एक बात याद रखें, हमने पॉपुलेशन ग्रोथ के ऊपर जितनी भी डिस्कशन की है, आपने देखा कि हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उसी के अंदर उसके साथ अटैच है, जिसके अंदर हमारे पास जस्टिस है, हेल्थ है, हमारे रिसोर्सेज हैं, हमारी एजुकेशन है। इस तरह के जितने फैक्टर हैं इनको हम उस वक्त तक अचीव नहीं कर सकते जब तक हम अपनी पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल नहीं करते, या हमारी प्लानिंग और हमारी एस्टिमेटेड ग्रोथ और जो हमारी ओरिजिनल ग्रोथ है उनके साथ इसके अलाइनमेंट नहीं होती। चाहे उसके अंदर हेल्थ की बात कर लें, अस्पताल बनाने हैं, हमें हमने एस्टिमेट किया है कि आने वाले वक्तों में सौ बंदों का अस्पताल बनाना है, हमें पता चला हमें एक सौ बीस बंदे चाहिए के लिए बनाना रिक्वायरमेंट है। हमने कहा कि हमने सौ बच्चों को एजुकेशन देनी है, बच्चे हमारे पास एक सौ बीस आ गए हैं। अब आप देखें, चाहे हम सोशल सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं, वहाँ पे हेल्थ की बात करें, हम एजुकेशन की बात करें, हम उसके अंदर सिक्योरिटी की बात करें कि हमें कितनी पुलिस चाहिए, कितनी हमें फ़ौज चाहिए, मुल्क की सिक्योरिटी के लिए कितना चाहिए, हम जिसकी भी बात करें अलाइन है पॉपुलेशन के साथ। इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी, अभी हमने मुख्तलिफ पहलुओं पे वो हमने बात की थी कि इकोनॉमिक के अंदर जो हमारे पास जब सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो है वो हमारे पास है जॉब्स, जॉब्स क्रिएशन और जॉब रिलेटेड एजुकेशन और जॉब रिलेटेड स्किल्स और जॉब रिलेटेड क्वालिटी एजुकेशन। अब आप देखें कि इसका ताल्लुक भी डायरेक्ट पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ।
अगर हमने पॉपुलेशन ग्रोथ उस लिहाज से नहीं की, हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ और उसके अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है, तो हमने जो टारगेट्स रखे हैं, हम जो इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाना चाहते हैं, हम नहीं जा सकते। तीसरी बात जो है वो हमारे पास है इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। इसका भी डायरेक्ट ताल्लुक है पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ कि पॉपुलेशन ग्रोथ जो है अगर उसके हिसाब से हमने प्लान नहीं किया, या जो हमने दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है हमने जो प्लान किया रिगार्डिंग एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, अगर हमारी प्लानिंग और हमारी एक्चुअल फिगर्स में फ़र्क आ गया तो फिर भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती। अब इसके लिए चाहिए क्या? इसके लिए हमें चाहिए कि हमारी गवर्नमेंट, हमारी कम्युनिटीज़, हमारे बिजनेसमैन, वो हमें नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर हमें इसके ऊपर अवेयरनेस दें, पॉपुलेशन ग्रोथ को कैसे हमने कंट्रोल करना है उसके बारे में बताएं, अपने रिसोर्सेज को एस्टिमेट करें। रिसोर्सेज को एस्टिमेट करने के साथ साथ हम ये प्लान बनाएं और प्लान के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी रखें कि हमारी वेरिएशन, पॉपुलेशन ग्रोथ की वेरिएशन अगर इतने हद तक फ्लेक्सिबल हो गई तो हमारे जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं वो उस पर असरअंदाज नहीं होंगे। अब उसके लिए जो हमारा काम है, जो हमें करने की ज़रूरत है, वो ये है कि हम अवेयरनेस दें, हम लोगों को अवेयरनेस दें और उनको इन तीनों के बारे में, इन तीनों पिलर के बारे में उनको समझाएं और उनको ये बात बावर कराने की कोशिश करें कि देखें, अगर आपकी ग्रोथ, पॉपुलेशन ग्रोथ गवर्नमेंट के प्लान के साथ अलाइन नहीं होती और गवर्नमेंट जितनी एक्सपेक्ट कर रही है आपसे, अगर आप उससे ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रो करते हैं, जैसे हम कहते हैं बच्चे दो ही अच्छे, अगर आप इनसे ज़्यादा लेके जाते हैं तो उससे प्रॉब्लम क्या होंगे। अगर हम इसकी अवेयरनेस दे लें तो हम इन तीनों पिलर के हमारे जो गोल्स हैं उनको अचीव करने में हमारे लिए बहुत सी आसानियाँ पैदा हो जाएंगी।